आप देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज़ अहमद डैंग। आज का दिन InternationalAntiCorruption Day के रूप में मनाया जाता है और हमारे भारत की अगर बात करें तो बड़े दावे किए जाते हैं कि करप्शन पे जो है रोक लगाई जाएगी। और जब से भारतीय जनता पार्टी आई है, भारतीय जनता पार्टी का मैनिफेस्टो में भी था कि करप्शन पे जो है रोक लगाई जाएगी। हमारे साथ इसी सब पे बातचीत करने के लिए मौजूद हैं Advocate Sheikh Shakeel sir. Shakeel sir, क्या कहना चाहेंगे आप, अ, क्या करप्शन पे रोक लगी है और आज का दिन कितना महत्वपूर्ण हो जाता है?
डैंग साहब, मशकूर हूँ मैं आपका, आपने मुझे मौका दिया इस विषय पे बात करने का।
जी।
आप बखूबी वाकिफ़ हैं कि जम्मू कश्मीर के संदर्भ में मैं बात करूँगा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक एनजीओ है, उन्होंने एक सर्वे किया था।
जी।
उस सर्वे में जम्मू कश्मीर को उन्होंने डिक्लेयर किया था नंबर दो पे, इस नंबर दो पे करप्ट स्टेट है इंडिया में। अब आप देख लीजिए, इल्ज़ाम लगता रहता था यहाँ पे कि जम्मू कश्मीर में भ्रष्टाचार है, तो अभी आप देख रहे हैं कि पिछले दो साल से ज़्यादा अब हम यूनियन टेरिटरी बन चुके हैं।
जी।
काफ़ी उम्मीदें वाबस्ता थी कि यहाँ का नक्शा बदलेगा हर एक सफ़ेर में से कहते, लेकिन आज आप देख रहे हैं कि अभी भी ट्रैप किया जा रहा है लोगों को। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं कि लोगों की जो रिड्रेसल मैकेनिज़्म जितना इफ़ेक्टिव होना चाहिए अभी उतना इफ़ेक्टिव हुआ भी नहीं है। जहाँ तक करप्शन का ताल्लुक़ है, पहले भी जम्मू कश्मीर में ट्रांसफ़र इंडस्ट्री चलती थी, आज भी ट्रांसफ़र इंडस्ट्री चल रही है। पहले भी अपनी मर्ज़ी से एसएचओ लगते थे, एसडीपीओ लगते थे, एसपी लगते थे, और आज भी वही सिलसिला है कि अपनी मर्ज़ी से चंद सिलेक्टिव लोग, those who have access to the corridors of power, उन्हीं को मौका मिलता है रिस्पॉन्सिबल पोजीशंस पे मुतय्यन होने का। ये वो जम्मू कश्मीर है जहाँ चार साल, साढ़े चार साल डिविजनल कमिश्नर जम्मू मुतय्यन रहते हैं, क्योंकि जब कोई ऑफिसर आपकी मर्ज़ी के मुताबिक काम करे, जिस तरह के पॉलिटिकल मास्टर्स चाहते हों, ये वो जम्मू कश्मीर है।
जी।
आपको याद होगा कि एक कैबिनेट मीटिंग चल रही थी तो मुफ्ती साहब चीफ मिनिस्टर थे तो उसमें बात चली, हमारे एक सांबा के बहुत बड़े टाल लीडर, उन्होंने कहा कि मुझे हिंदू एसएसपी चाहिए।
जी।
तो मुफ्ती साहब ने कहा था कि एसएसपी is an SSP.
बिल्कुल।
लेकिन ये जम्मू कश्मीर में ऐसा होता नहीं है। यहाँ पे अपनी मन मर्ज़ी के ऑफिसर जो हैं वो जो पॉलिटिकल लोग हैं उनको चाहिए। आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट की बात कर लीजिए, अभी कल मेरे पास कुछ लोग आए थे, वो नाम ले रहे थे कि अगर किश्तवाड़ की बात करें तो बात जो है वो एक किसी पॉलिटिकल लीडर की बात कर रहे थे कि उनके बिना वहाँ हवा नहीं चलती।
जी।
अफसोस की बात है, ऐसा होना नहीं चाहिए। इस टाइम लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब की हुकूमत है। बड़ी मज़ेदार बात मैं आपको बताऊंगा कि अभी ये वो जम्मू कश्मीर है, हमें ऐसा लगा था कि भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार आएगी तो यहाँ थोड़ी बेहतरी होगी।
जी।
आप देख लीजिए, अभी थोड़े दिनों पहले हमने एक एक्सपोज़ किया था कि जम्मू डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एक प्राइम पीस ऑफ लैंड जम्मू की एक, जम्मू की क्या मैं नेशनल लेवल की बात करूँगा, एक थिएटर पर्सनैलिटी, एक नटरंग ग्रुप को करोड़ों रुपए की ज़मीन जो है वो मुफ्त अलाट कर दी।
जी।
ठीक है, और उस वक्त पॉपुलर सरकार थी भारतीय जनता पार्टी और पीडीपी की।
जी।
ठीक है, ये मामला हमने पब्लिक डोमेन में लाया। आप देख लीजिए, किसी ने उसकी कॉग्निजेंस नहीं ली। एलजी साहब के ऑफिस ने भी कोई कॉग्निजेंस नहीं ली। क्यों? क्योंकि जब तक आप पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन नहीं करेंगे, जब तक आप कोई याचिका दायर नहीं करेंगे, ठीक है, तब तक कोई भी यहाँ पे अथॉरिटी जो है, मैं एक रिस्पॉन्सिबल मेंबर हूँ सिविल सोसाइटी का, मैं कह रहा हूँ कि वो एक इलीगल अलॉटमेंट है। पब्लिक की जो लैंड है करोड़ों रुपए की, कोई बलवंत ठाकुर जी कोई गरीब आदमी नहीं है, कोई बीपीएल कैटेगरी नहीं है उनकी, बड़ी रिच संस्था है उनकी, वो क्यों नहीं पैसे देंगे?
जी।
और आपको मालूम है कि कलकत्ता की जो जजमेंट आई है अभी, जिसमें सौरव गांगुली को कॉस्ट भी डाली है हाई कोर्ट ने और साथ में अलॉटमेंट को भी कैंसिल किया गया है। तो मैं बार बार कहता हूँ कि बलवंत ठाकुर जी का कद जो है वो सौरव गांगुली से जो है वो ज़्यादा बड़ा नहीं है।
जी।
लेकिन क्या एलजी साहब इसमें एक्शन लेंगे? क्या हमारे धीरज गुप्ता जी जो फाइनेंशियल कमिश्नर है हाउसिंग एंड अर्बन, कहा जाता है बहुत ईमानदार आदमी है, लेकिन आपके माध्यम से मैं फिर रिक्वेस्ट करूंगा उनसे कि यहाँ पे भी ईमानदारी दिखाइए धीरज गुप्ता जी।
कीजिए इस मामले की छान छानबीन से कहते हैं। क्या आर्टिकल चौदह सोलह उनके लिए नहीं है क्या? ठीक है, तो यहाँ सिलेक्टिव किलिंग बड़ी है जो मैं आपसे बात करना चाहूँगा।
जी।
और अच्छा होगा, साफ शफाफ सरकार जो है वो कौन नहीं चाहता, चाहे हम सीबीआई की बात करें, चाहे हम एंटी करप्शन ब्यूरो की बात करें। इस वक्त जो फ़िज़ा है, ठीक है, पहले तो अब थोड़ा बहुत हमने देखा कि पटवारी से जूनियर असिस्टेंट से जेई से अब थोड़ा सा लेवल ऊपर चला है यहाँ पे, थोड़ा सा जिसे कहते हैं।
जी। जी।
लेकिन जो पॉलिटिकल करप्शन है जिन्होंने की है, उसमें तो अगर आप देखेंगे तो सिर्फ जो अपोजिशन के लोग हैं, सिर्फ उन्हीं पे हाथ डाला जा रहा है।
जी।
ठीक है, the people who have remained in power, उनके ख़िलाफ़ तो कोई एक्शन नहीं होता। और आपने देखा कि अभी ये तो एक आरटीआई में एक्सपोज हुआ कि हमारी एक प्रोमिनेंट पॉलिटिकल पर्सनैलिटी, हमारे भूतपूर्व डिप्टी चीफ मिनिस्टर, उनकी कंस्ट्रक्शन जो अवैध थी वो तो आरटीआई में जेडीए ने खुद तस्लीम किया।
जी।
और जेडीए ने खुद ये तस्लीम भी किया कि हमारे नोटिस में थी ये कंस्ट्रक्शन। इसके बावजूद भी जिसे कहते हैं कि उनको नोटिस जारी नहीं किया गया। फिर उसके बाद जो विसल ब्लोअर हैं इसमें एडवोकेट मुजफ्फर, उन्होंने ये मामला एलजी साहब के नोटिस में लाया, गवर्नमेंट के नोटिस में लाया, तो फिर उसके बाद सात तीन का उनको नोटिस दिया गया। और आप देख रहे हैं कि सरकार कितनी सीरियस है, जेडीए कितनी सीरियस है उस सारे मामले में। तो एलजी साहब काफ़ी पेन ले रहे हैं जम्मू कश्मीर में। एलजी साहब की पूरी कोशिश है कि यहाँ सिस्टम थोड़ा स्ट्रीमलाइन हो, लेकिन सिस्टम स्ट्रीमलाइन तभी होगा जब आप अच्छे लोगों को, साफ छवि वाले लोगों को आप इम्पॉर्टेंट पोजीशंस पे बिठाएंगे।
जी।
जब आप चार चार साल, तीन तीन साल अपनी मर्ज़ी के जो ऑफिसर्स हैं आप उनको बिठाएंगे प्रोमिनेंट पोजीशंस पे। और सबसे बड़ी बात डैंग साहब, अक्सर मैं एक चीज़ कहता हूँ कि जो टेंटेड ब्यूरोक्रेट्स हैं, जिनके ख़िलाफ़ केसेस हैं, जिनके ख़िलाफ़ एफ I Rs हैं, वो सेक्रेटरीट में एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट्स को हैंडल कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट्स को।
जी। बिल्कुल।
अभी परसों हमारे डिवीजन बेंच ने डायरेक्शन पास की है एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन शेख मोहम्मद शफ़ी में कि जो ऑल इंडिया सर्विस के जो मेंबर्स हैं जिनके ख़िलाफ़ केसेस हैं, ज़रा उनकी सूची भी ज़रा हाई कोर्ट को दीजिए ज़रा। बात सैंक्शन फॉर प्रोसिक्यूशन की हम करेंगे। ये वो जम्मू कश्मीर है जहाँ पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल प्रोसिक्यूशन सैंक्शन की जो फाइलें थी, they were gathering dust in civil secretariat. लोग रिटायर भी हो गए लेकिन प्रोसिक्यूशन सैंक्शन नहीं आई, उसके लिए पीआईएल करनी पड़ी।
जी।
यहाँ हर काम के लिए पीआईएल करनी है। बड़े बड़े स्कैम्स हैं इस वक्त भी जिसके लिए अभी सैंक्शन नहीं आ रही, उसको दबा के रखा है।
ठीक है, एक मैं आर्म्स घोटाले की बात करूँगा, ठीक है, सभी लोग बैठे हुए, खामोश बैठे हुए हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कि फिर शायद कोई इसमें जनहित याचिका होगी तो फिर इसके ऊपर सरकार की जो है वो नींद खुलेगी। देखिए, विश्वास आपका गवर्नेंस में कब बनेगा? जब चीज़ें यहाँ रूटीन में होना शुरू होंगी।
बिल्कुल।
ठीक है, सीबीआई ने तीन रिमाइंडर दे दिए हैं इनको आर्म्स रैकेट वाले केस में।
जी।
ठीक है, तो सैंक्शन क्यों नहीं दे रही डीओपीटी? सैंक्शन प्रोसेस क्यों नहीं हो रही उस सारे केस की? क्योंकि उसमें सीनियर आईएएस ऑफिसर्स हैं। ठीक, तो कहने की ये बात है, सुप्रीम कोर्ट कहती है, 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, डॉक्टर मनमोहन सिंह वर्सेस ये सुब्रमण्यम स्वामी, रिपोर्टेड जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की।
जी।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि रूटीन में दो महीने के अंदर सैंक्शन आनी चाहिए और मैक्सिमम तीन महीने, अगर तीन महीने के बाद सैंक्शन नहीं आएगी, it is deemed sanction.
जी।
तो देखते हैं, अभी ये सारी चीज़ें चल रही हैं और मैंने आपको पहले ही कहा कि एलजी इंतज़ामिया से उम्मीद है, एलजी साहब कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे वर्क कल्चर को इंट्रोड्यूस किया जाए। और मालूम है यहाँ सब लोगों को, हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब भी वेल मीनिंग आदमी हैं, उनकी भी इंटेंशंस जो हैं वो बिल्कुल सही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पे ऐसा लगता है कि जिस तरह मैंने आपको बताया कि जो टेंटेड लोग जो प्राइम पोजीशंस पे बैठे हुए हैं, और आपके माध्यम से आज इस InternationalAntiCorruption Day पे मैं एलजी साहब से गुजारिश करूँगा कि एलजी साहब, जितने भी लोग हमारे जम्मू कश्मीर में जितनी भी कॉरपोरेशंस हैं, जितनी भी गवर्नमेंट की सोसाइटीज़ हैं या जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं और जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज़ हैं और जितने भी सीनियर ऑफिसर्स हैं, ज़रा प्लीज़ चेक कीजिए उनके ख़िलाफ़ कितनी डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज़ हैं, वो किस एफआईआर में मुलव्वस हैं और इन्वेस्टिगेशन उनके ख़िलाफ़ चल रही है और कब से चल रही है।
जी।
अपने आप ही तथ्य सामने आ जाए।
शकील सर, अगर बात करें हम, जिस तरह से आपने शुरू में ही कहा, कह दिया कि पूरे भारतवर्ष में अगर हम बात करें, जम्मू कश्मीर स्टेट दूसरे नंबर पे थी करप्शन के मामले में, तो इसी को लेके 370 और 35 ए को तोड़ा गया और कहा गया कि करप्शन जो है वो यहाँ से ख़त्म हो जाएगी। बाकी सारी चीज़ें भी थी लेकिन करप्शन भी एक मुद्दा था जिसको ख़त्म करने की बात की गई थी। क्या इस इतने समय में करप्शन पे कोई रोक लग पाई है? किसी परसेंटेज कुछ आप देना चाहें अगर? और दूसरी बात, जिस तरह से अगर हम बात करते हैं जो ऑफिसर्स की ट्रांसफ़र्स वगैरह को लेके भी जो करप्शन हुआ करती थी, या एसीबी की बात करें, क्राइम ब्रांच की बात करें, जिस तरह से आए दिन जो है अखबारों में जो है छपता रहता है, न्यूज़ आती रहती है कि आज यहाँ पे रेड हैंडेड जो पकड़े गए लोग ऑफिसर्स, कुछ परसेंटेज देना चाहेंगे कि कुछ कमी आई है?
डैंग साहब, मैं आपने बड़ी अच्छी बात की। मुझे याद आ रहा है पाँच अगस्त 2019 की अमित शाह जी की तकरीर पार्लियामेंट में उन्होंने कहा था कि दो कारण हैं, एक तो जम्मू कश्मीर में भ्रष्टाचार और दूसरा उलगाववाद।
जी।
उलगाववाद की तो हम बात नहीं करेंगे कि वो कंटेन हुआ नहीं हुआ, वो तो नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, उस पर मैं नहीं टिप्पणी करना चाहता।
जी जी।
लेकिन जहाँ तक भ्रष्टाचार का ताल्लुक है, एक चीज़ मैं आपको कहूँगा कि जहाँ तक एंटी करप्शन ब्यूरो है, मैं तो बार बार कहता हूँ कि ये एंटी करप्शन ब्यूरो बना हुआ है छोटे मुलाजमों के लिए और उन मुलाजमों के लिए जिनका रसूख नहीं है, या उन लोगों को टारगेट करने के लिए जिनकी जिनको टारगेट करने की ऊपर से डायरेक्शन आती है।
जी। जी।
ठीक है। और सबसे बड़ी बात मैं आपको एक चीज़ कहूँगा कि स्ट्रक्चर भी चेंज हुआ कॉन्स्टिट्यूशन हमारी इस यूटी का, लेकिन जो मेयार है ना, जो क्वालिटी है इन्वेस्टिगेशन की और जो ड्यूरेशन है, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
जी। जी।
ठीक है। लेकिन जहाँ पे दिलचस्पी होती है, जहाँ पे किसी को आप समझ लीजिए कि कोई डायरेक्शन है ऊपर से, उन केसेस में बड़ी, मैं ये कहूँगा कि स्पीड के साथ काम होता है।
जी।
ठीक है। मैं आपको मिसाल दूंगा, हमारे भूतपूर्व वित्त मंत्री के सपुत्र श्री हिलाल राठौर, आप देख लीजिए।
जी।
बड़े लोगों के यहाँ केसेस हैं बैंक के, ठीक है, और आप देख लीजिए, लेकिन कितनी जल्दी ए, उनको बुलाया भी गया, फिर उसके बाद उनको गिरफ़्तार भी किया गया, एक साल शायद वो जेल में भी थे, फिर उसके बाद सीबीआई ने जो भी एक्शन किया वो जनता के सामने है।
जी।
लेकिन इस किस्म का जो एक्शन है ना, यहाँ पे कुछ और लोग भी हैं।
जी।
अगर मैं नाम लूँगा तो वो नाराज़ हो जाते हैं मेरे से, ठीक है। उन लोगों के भी इसी तरह के अकाउंट्स एनपीए हुए हैं, लेकिन क्योंकि वो लोग जो हैं वो ऐसी संस्थाओं से जुड़े हुए हैं, ऐसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हुए हैं जो लोग सरकार के साथ हैं, वहाँ पे ये जो हमारी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज़ हैं वो वहाँ पे सतर्क नहीं होती। तो फिर फ़ायदा किस बात का, मुझे बताइए। Once you are selective in taking action against the people, तो फिर आपकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर एक बहुत बड़ा डेंट पड़ता है कि कहीं पे आपने आंखें खुली रखी हैं और कहीं पे आप जानबूझकर आपने आंखें बंद कर दी हैं।
जी।
क्यों बंद कर दी हैं? क्योंकि आप कैरियरिस्ट हैं, आपको अपना कैरियर बनाना है, ठीक है, आपको सरकार को जो है वो नाराज़ नहीं करना है। तो फिर ऐसा लगता है कि ये जो फाइट अगेंस्ट करप्शन जो है, it is selective. तो जब आपका काम सिलेक्टिव है तो फिर उसमें जो जनता है उसको तो सारा मालूम है कि ये हो क्या रहा है, ठीक है। और इससे मैसेज जो है वो समाज में वो ठीक नहीं जाता। कानून की जो बालादस्ती है, हम उसकी बात करते हैं, कानून की बालादस्ती तभी बनेगी जब हम ये कहेंगे कि कानून सबके लिए इक्वली अप्लाई होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन जब कानून जो है वो उसको हम सिलेक्टिवली अप्लाई करेंगे, सिर्फ अपने जो सियासी हरीफ हैं उनको टारगेट करने के लिए जब हम कानून को अप्लाई करेंगे तो फिर बात नहीं बनेगी।
जी। तो शकील सर, क्या एक मैसेज देना चाहेंगे आम जनता के लिए आज इंटरनेशनल जो एंटी करप्शन डे के उपलक्ष्य में क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मेरा डैंग साहब आपके माध्यम से, मैं कोई इतनी बड़ी कोई शख्सियत तो हूँ नहीं, एक स्टूडेंट ऑफ लॉ हूँ। मैं सिर्फ यही चीज़ कहूँगा आपके माध्यम से, मैं एलजी साहब की जो इंतज़ामिया है उनसे ये गुजारिश करूँगा, हमें जम्मू कश्मीर के अवाम को जो ऑलरेडी दुखी है, जो ऑलरेडी परेशान है, हम लोगों को साफ़ और शफाफ इंतज़ामिया दीजिए।
जी। जी।
आप देख लीजिए, एक तरफ से एलजी साहब की जो इंतज़ामिया है वो सुप्रीम कोर्ट में बयान देती है कि जब तक रिव्यू पिटीशंस का फ़ैसला नहीं होगा रोशनी वाले मामले में, तब तक हम किसी को भी तंग नहीं करेंगे। लेकिन आप देख लीजिए ग्राउंड के ऊपर अविक्शंस कैरी आउट हो रही हैं, जो रेवेन्यू के जो सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स हैं वो गरीब लोगों को तंग कर रहे हैं।
जी।
तो जो एलजी साहब की नीयत पे हमें कोई शक नहीं है, लेकिन फिर मैं ये कहूँगा कि या तो एलजी साहब तक सही फीडबैक जो है वो पहुँचता नहीं है। और मुझे कल भी कोई साथी कह रहे थे कि जम्मू से डिविजनल कमिश्नर साहब के दफ्तर से हर महीने प्रोग्रेस मांगी जाती है कि कितनी स्टेट लैंड जो है वो रिट्रीव हुई है। एक तरफ से सुप्रीम कोर्ट में एडिशनल सॉलिसिटर जनरल बयान देते हैं, जम्मू में हाई कोर्ट में एडवोकेट जनरल साहब बयान देते हैं कि we will not resort to coercive measures, और दूसरी तरफ से जो गरीब हमारे किसान हैं, चाहे वो जंगलोट में, कठुआ में, हीरानगर में, रामबन में, डोडा में, कहाल जुगासर गंदोह में, लोगों को परेशान किया जा रहा है।
जी।
ठीक है, सरकार लोगों को परेशान करने के लिए नहीं होती।
बिल्कुल।
तो लिहाजा आज इस एंटी करप्शन डे के ऊपर मैं यही मैसेज जो है मेरा रहेगा, और मैं ख़ास तौर पर अपने एलजी साहब से ये गुजारिश करूँगा कि रूल ऑफ लॉ जो है कोशिश करें कि हमारे जम्मू कश्मीर में एस्टेब्लिश हो।
शुक्रिया सर हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
Thank you sir, thank you.
तो ये थे हमारे साथ Advocate Sheikh Shakeel सर। जिस तरह से अगर बात करें हम, आज 9 दिसंबर है और 9 दिसंबर के दिन को जो है InternationalAntiCorruption Day के रूप में मनाया जाता है और आप भी अपनी राय जो है वो ज़रूर साझा कर सकते हैं। क्या लगता है आपको जम्मू कश्मीर में करप्शन के मामले में कोई फ़र्क नज़र आता है आपको? इसी तरह के मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए news sehar India. मैं अरफाज़ डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।